दिवाली चली गई,छठ का भी समापन हो गया, लेकिन दिल्ली-NCR में पॉल्यूशन से कोई राहत नहीं मिलती दिखाई दे रही। दिल्ली की हवा और ज्यादा जहरीली हो गई है। दिल्ली के डेंजरस पॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो दिल्ली में आज कई इलाकों की हवा खतरनाक कैटेगरी में आ चुकी है। बवाना, पूसा, रोहिणी, यहां सब एयर क्वालिटी 400 के पार है। अलीपुर, आनंद विहार से लेकर अशोक विहार तक एक्यूआई 390 को पार कर चुका है। यही हाल बुराड़ी और मथुरा रोड का भी है। दिल्ली में ईस्ट से वेस्ट और नॉर्थ से साउथ तक सांसों पर इमरजेंसी लग गई है। आपको सात तस्वीरें दिखाते हैं। हवा थमी हुई है और हल्की ठंड बढ़ रही है। इसकी वजह से पॉल्यूशन हवा में अटक रहा है या कहें कि ट्रैप हो जा रहा है। कई इलाकों में एक धुंध की परत छाई हुई है जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी कम है। हालांकि दिल्ली सरकार पानी का छिड़काव कर रही है, लेकिन वायु प्रदूषण का स्तर कम करने के लिए राजधानी में शुक्रवार को पहली बार ड्रोन से पानी का छिड़काव किया गया। पायलट प्रोजेक्ट के तहत आनंद विहार में छिड़काव कर इसकी शुरुआत की गई। वहीं दूसरी तरफ राजधानी के पॉल्यूशन को लेकर सियासत भी गर्म है। बीजेपी और आम आदमी पार्टी एक दूसरे पर वार पलटवार कर रहे हैं।
दिल्ली-NCR में रहने वाले लोगों की इस समय सबसे बड़ी समस्या प्रदूषण है। एयर पॉल्यूशन जानलेवा है। एक स्टडी के मुताबिक दिल्ली-NCR के लोगों के जीवन पे इस प्रदूषण का सबसे बुरा असर पड़ रहा है। लोगों की लाइफ स्पैन कम हो रही है। कम से कम 11 साल की लाइफ स्पैन को ये प्रदूषण कम कर रहा है। इस समय हम इंडिया गेट पे हैं, विजिबिलिटी जीरो है। यहाँ पे अधिकतर लोग सुबह-सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए आते हैं अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए, लेकिन डॉक्टर्स का कहना है अगर सुबह-सुबह इस प्रदूषण में, अ, मॉर्निंग वॉक की, की जाए तो वो सेहत के लिए और खतरनाक साबित हो सकती है, क्योंकि सुबह शाम प्रदूषण का स्तर जो है वो सबसे ज्यादा और सबसे खतरनाक होता है। इस समय दिल्ली का ओवरऑल एक्यूआई 360 है। एक्यूआई थोड़ा कम हुआ है, लेकिन विजिबिलिटी अब और कम होती जा रही है। विजिबिलिटी लोगों की परेशानी बढ़ा रही है। ठंड शुरू हो चुकी है, ऐसे में प्रदूषण और ठंड की धुंध मिलके कुछ भी देख पाना दिल्ली-NCR में मुश्किल कर रही है। विजिबिलिटी पे सबसे ज्यादा इसका असर पड़ रहा है।
पॉल्यूशन में लोगों का बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है। कई लोगों की शिकायत है कि उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही है, लेकिन अभी तक किसी तरह की राहत मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। आज दिल्ली के इलाकों में अगर एक्यूआई की बात करें तो बवाना रोहिणी में एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 के पार है। बवाना में 409 और रोहिणी में एक्यूआई 401 है। आपको दिखाते हैं, ये एक्यूआई मीटर है, एयर क्वालिटी इंडेक्स, और जो ये अंक हम आपको बता रहे हैं वो पार्टिकुलेट मटेरियल है जो हवा में लहरा रहा है, सांस के जरिए फेफड़ों में जाता है और खून तक पहुंचता है। बवाना में 409, रोहिणी में 401, वजीरपुर में तीन सौ सत्तानवे, आनंद विहार में तीन सौ तिरानवे, पंजाबी बाग में तीन सौ जहांगीरपुरी में तीन सौ नवासी, पटपड़गंज में अट्ठासी, नजफगढ़ में तीन सौ पिचासी, अशोक विहार में तीन सौ बयासी। और ये आप जो देख रहे हैं 400 से ऊपर का आंकड़ा, यानी आपके लिए ये वायु बहुत ज्यादा खतरनाक है। अगर स्टैंडर्ड की हम बात करें तो एक अच्छी एयर क्वालिटी 60 से नीचे होनी चाहिए, और अगर ये 400 के पार है तो आप अंदाजा लगाइए वो सेफ लिमिट से कितने गुना आगे है। यानी पूरी दिल्ली में फिलहाल धुंध और धुएं का कर्फ्यू है।
काफ़ी दिक्कत है पॉल्यूशन से तो, क्योंकि हर जगह मास्क लगा के रखना पड़ रहा है। अभी जैसे हम अभी पालम एरिया से आ रहे हैं, अभी जैसे ही गाड़ी से उतरे हैं तो सेम टाइम इतना स्मेल आ रहा है स्मोक का भी, एंड इसकी वजह से काफ़ी दिक्कत है। अभी आते ही मुझे मास्क लगाना पड़ा क्योंकि स्मेल सही नहीं है और हेल्थ के लिए भी बहुत अभी हानिकारक है हवा हमारी। और
खांसी खांसी वगैरह भी
हाँ, खांसी कई बार ऐ- ऐसी स्मेल आती कि एकदम से खांसी आने लग जाती है। इस साइड में तो और ज़्यादा है,
कितने महीनों से, कि, एक महीने से ज्यादा का समय हो गया, प्रदूषण कम ही नहीं हो रहा है।
ज़्यादा ही हो गया, डेढ़ डेढ़ दो महीने से होना शुरू हो गया था धीरे धीरे ना, जैसे ही चावलों का सीजन ख़त्म हुआ उसके बाद।
और अभी दूसरी बात ये भी है कि जैसे पराली वगैरह जल रही है हर जगह, वही है कि कोई भी सरकारें ध्यान देना इसलिए नहीं देना चाहती क्योंकि अगर आपकी अपनी सरकार है तो आप कहीं भी कुछ नहीं बोलेंगे और दूसरे की है तो आप क्रिटिसाइज करेंगे, तो एटलीस्ट नॉर्मल सिटीजन के लिए सरकारों को सोचना चाहिए इस समय।
और।